नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि आज जो मार्केट में रिवर्सल आया है तो ये रिवर्सल सस्टेन करेगा या नहीं करेगा। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट एट 11 की वीडियो की। मार्केट एट 11 में मैंने आपको क्लियरली समझाया था कि मार्केट का जो मोमेंटम है वो पॉजिटिव है। ये मोमेंटम पॉजिटिव होने का सबसे बड़ा रीज़न था कि जो फ्राइडे का ट्रेडिंग सेशन था, जब हम एक नेगेटिव क्लोजिंग दी थी, उस दिन, दिन आपका जो ग्लोबल मार्केट की जो क्लोजिंग थी वो बहुत अच्छी पॉजिटिव थी। अगर आप देखोगे मेजर इंडेक्सेस में जाके, डाउ जोन्स करीब साढ़े पाँच सौ पॉइंट और नैस्डैक करीब आपका 270 पॉइंट यहाँ पे चढ़ के बंद हुआ था और ओवरऑल हर इंडेक्स दो दो ढाई ढाई परसेंट यहाँ पे यूएस मार्केट का चढ़ के बंद हुआ था। तो बेसिकली हुआ क्या, हम ने फ्राइडे को नेगेटिव क्लोजिंग दी और फिर हमने क्या किया, आज एक स्लाइटली गैप अप ओपनिंग दी और गैप अप ओपनिंग की वजह से यहाँ पे कह सकते हैं कि मॉर्निंग से ही शॉर्ट कवरिंग आती हुई दिखाई दी, क्योंकि आपको कंटिन्यूसली मोमेंटम दिख रहा है। जैसे ही बैंक निफ्टी ने 43,000 के ऊपर सस्टेन किया, क्योंकि आप देख रहे हो 43,000 के ऊपर जैसे सस्टेन किया, कंटिन्यूसली इसने शॉर्ट कवरिंग ही दिखाई है। ये जो शॉर्ट कवरिंग का सबसे बड़ा रीज़न यही था कि जो ग्लोबल मार्केट का सेंटीमेंट काफ़ी अच्छा था और 43,000 के ऊपर जैसे सस्टेन कर रहा है मार्केट, तो वैसी ही शॉर्ट कवरिंग यहाँ पर रही। और फिर एंड ऑफ द डे तक आप देख सकते हो निफ्टी ने ऑलमोस्ट हाई जो बनाया था वो अठारह हज़ार दो सौ पचासी के करीब का हाई बनाया था। इस लेवल पे मैंने आपको बाय के लिए बोला था कि 18,200 के ऊपर निकलता है तो आप बाय कर सकते हो, क्योंकि कह सकते हैं एक बियर ट्रैप बना था, कंटिन्यूसली मार्केट शॉर्ट कवरिंग के ज़रिए ऊपर जाता चला गया। क्योंकि नॉर्मली होता क्या है, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आप बहुत तेज़ी से गिरे, आज आप गैप अप खुलने के साथ मूवमेंट करते रहे, तो फिर क्या होता है कि जो शॉर्ट्स होते हैं वो स्क्वीज़ होना बहुत तेज़ी से स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि प्रीमियम बहुत तेज़ी से ड्रॉप होता है। है अगर किसी ने ओवर द नाइट शॉर्ट लेके गया, फिर उसको मॉर्निंग में लॉस दिख रहा है, फिर वो लॉस बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं मॉर्निंग में जो शॉर्ट कवरिंग रहती है वो कंटिन्यू बनी रहती है। फिर मार्केट सेटल्ड होने की कोशिश करता है, हर डिप के साथ शॉर्ट कवरिंग आती हुई दिखाई देती है। ठीक है, अब ये हो गई आज की कहानी। अब कल क्या हो सकता है उसको समझते हैं। तो सबसे पहले देखो, अगर हम समझें तो मार्केट का ओवरऑल सेंटीमेंट बिल्कुल पॉजिटिव है। ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखो। जब भी मैं अगर शॉर्ट बोल रहा हूँ या फिर बाय बोल रहा हूँ, वो सिर्फ इंट्राडे का पॉइंट ऑफ व्यू है, क्योंकि इंट्राडे में आपको बाइंग की भी अपॉर्चुनिटी मिलती है, सेलिंग की भी अपॉर्चुनिटी मिलती है। जो भी अपॉर्चुनिटी है वो सिर्फ इंट्राडे की है, उसको आप माइंडसेट में लेके इस तरीके से मत चलो कि आज मैंने शॉर्ट बोला है तो कल भी मैं शॉर्ट बोलूँगा, या फिर आज मैंने बाय बोला है तो कल भी मैं बाय बोलूँगा। जो भी हम मार्केट एट 11 में अंडरस्टैंड कर रहे हैं वो सिर्फ इंट्राडे के बेसिस पे है। ठीक है, अब ओवरऑल जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव है, ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट पॉजिटिव है। मार्केट का सेंटीमेंट कब चेंज होगा वो चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। सबसे पहले उसी चीज़ को मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि मार्केट का सेंटीमेंट कब चेंज होगा। मार्केट का सेंटीमेंट कब चेंज होगा, जब मार्केट अभी क्या कर रहा है, अगर आप प्राइस एक्शन वाइज देखोगे तो मार्केट क्या कर रहा है, एक हाई बना, फिर आपको एक लो मिला, फिर आपने एक हाई बनाते हुए देखा, फिर आप लो मिला, फिर आपको एक हाई मिला, फिर करेक्शन में आपने सेम लेवल पे ही सपोर्ट लेके फिर आपने एक मोमेंट दिखाया है। कहीं ना कहीं जो प्राइस एक्शन है मार्केट का वो क्या बन रहा हुआ है, आपका पॉजिटिव बना है, क्योंकि इसमें आपका हाई मिल रहा है, हायर हाई हायर लो का फॉर्मेशन यहाँ पे बना हुआ है। जब तक ये फॉर्मेशन चेंज नहीं होगा, यानी हायर लो से लोअर हाई पे नहीं जाएगा, तब तक यहाँ पे क्या है, प्राइस एक्शन आपका पॉजिटिव रहेगा। ठीक है, जब प्राइस एक्शन नेगेटिव हो जाएगा तब हम कंटिन्यूसली नेगेटिव बातें करेंगे, बट फिलहाल जो है वो सिर्फ हम रिट्रेसमेंट के लिए नेगेटिव बात करते हैं। अगर हमें कोई भी रिट्रेसमेंट मिल सकती है अपॉर्चुनिटी तो हम उसको एक इंट्राडे के लिए शॉर्ट कर सकते हैं और एक प्रॉफिट कमा सकते हैं। अदरवाइज़ आप कंटिन्यूसली बाइंग साइड पे ही काम करिए, जब तक आपको बाइंग साइड पे ही अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, जब तक आप अठारह हज़ार के नीचे नहीं जाते। एक चीज़ क्लियरली ध्यान रखिएगा, अगर आपको सिर्फ बाइंग करना है और बाइंग की ही अपॉर्चुनिटी आपको पसंद आती है तो जब तक ये लेवल नहीं टूटता अठारह हज़ार पचास का, तब तक आपको हर डिप को बाय करने की कोशिश करना चाहिए। मतलब डिप आने का वेट करके आप बाय करो, आप ऊपर बाय करोगे तो फंस सकते हो, आप डिप आने दो वहाँ पे आप बाय करो। ठीक है, समझ में आ गया इतना। अब आपके लिए ऊपर की तरफ जो जगह खुल रही है वो अगर आप देखोगे तो हम कंटिन्यूसली क्या है, अठारह हज़ार दो सौ के ऊपर क्लोज दिया हमने, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में नीचे क्लोज हुए थे, बट आज हम फिर निकल गए ऊपर और एक इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट लेवल के आसपास निफ्टी खड़ा है। ठीक है, यहाँ से ये ब्रेकआउट देगा तो नेक्स्ट जो टारगेट आएगा वो सीधा सीधा आपका आएगा अठारह हज़ार चार सौ सत्तर का। इतना आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। तो सिंपल सा लॉजिक है कि अगर हम अठारह हज़ार तीन सौ के ऊपर निकलते हैं और इसके ऊपर पॉजिटिव प्राइस एक्शन बनाते हैं, मींस मार्केट कंटिन्यूसली हाई पे हाई हाई पे हाई बनाया जा रहा है, तो फिर आप इसको बाय करके चलेंगे और टारगेट हमारे पास पहला होगा अठारह तीन सौ पचास और दूसरा होगा अठारह चार सौ का। ठीक है, इतना समझ में आ गया। इंट्राडे में अगर आपको सेल करना है तो इंट्राडे में सेलिंग का जो लेवल होगा वो मैं आपको बता देता हूँ कि उस लेवल के नीचे जाएगा तो आप सेल कर सकते हो। वो लेवल है आपका ये, ठीक है, ये है आपका वो लेवल अठारह हज़ार एक सौ नब्बे। ये आपके इस लेवल के नीचे अगर एक पाँच मिनट की कैंडल क्लोज देता है तो आप सेल कर सकते हो। टारगेट आपके पास है सेम अठारह हज़ार सौ का। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। जब तक इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है अठारह हज़ार दो सौ के ऊपर, तब तक आपको कोई सेलिंग प्लान नहीं करनी चाहिए।
थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट के लिए आप कर सकते हो तो करो, नहीं तो आप कोई डिप आती है तो उसको लिए बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हो, ठीक है। अगर हम यहाँ पे ऑप्शन चेन डाटा को भी देखें निफ्टी का, तो उसमें हमें देखने को मिलेगा कि अठारह दो सौ की जो पुट है वहाँ पे एक करोड़ सोलह लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। अठारह तीन सौ की पुट पे ओपन इंटरेस्ट बढ़ना स्टार्ट हो गया, यानी थर्टी सेवन लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हो गया। इसका मतलब क्या है कि अब जो पुट राइटर्स हैं वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और चांसेस वेरी हाई कि ये ऊपर की तरफ ब्रेक कर सकता है। कॉल राइटिंग में देखा जाए तो हमारे पास अठारह तीन सौ पे एट्टी फाइव लाख का ओपन इंटरेस्ट है, कोई ज़्यादा बड़ा ओपन इंटरेस्ट नहीं है। मार्केट इसको ईजिली ब्रेक कर सकता है अगर सेंटीमेंट पॉजिटिव रहता है, ठीक है। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो देखो बैंक निफ्टी के लिए ये एक चैनल है जिसमें ये आज इसने पूरा दिन कामकाज किया है, तो इस पर आप नज़र रख सकते हो, ठीक है। तो ये चैनल है, तो जाहिर सी बात है अगर बैंक निफ्टी इस लेवल को ब्रेक करता है तो हम एक बार सेल करेंगे। कौन सा लेवल है? लेवल है आपका फोर्टी थ्री वन फिफ्टी के नीचे, फोर्टी थ्री वन फिफ्टी के नीचे ही हमारा सेल बनेगा, ठीक है। इतना आप समझ लीजिए, इसको मैंने और नीचे कर लिया है। और ये चैनल है, इस चैनल के अंदर मान लीजिए कल भी इसी चैनल के अंदर खुलता है और ऊपर ब्रेकआउट देता है या फिर नीचे ब्रेकडाउन देता है, तो यही हमारा टारगेट होगा इस चैनल के हिसाब से। और अगर ये ऊपर ब्रेकआउट देता है तो ऊपर आपका फोर्टी थ्री सेवन फिफ्टी का टारगेट होगा जो बैंक निफ्टी में देखने को मिल सकता है, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो जो फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में जो सेलिंग आई थी वो एच डी एफ सी बैंक और इंडसइंड बैंक का ज़्यादा रोल था, H D F C bank का ज़्यादा रोल था, क्योंकि एच डी एफ सी ट्विंस हैं, वो उनका वेटेज मार्केट में काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर वो स्टेबल होते हैं, जैसे कि आज के दिन में H D F C bank करीब एक डेढ़ परसेंट ऊपर कामकाज कर रहा था, अगर वो स्टेबल रहते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, मार्केट फिर बैंक निफ्टी ऊपर जाने की कोशिश करेगा। एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि आज के दिन में जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आई है इसको, वो फोर्टी थ्री फोर हंड्रेड या फोर्टी थ्री थ्री हंड्रेड के ऊपर सस्टेन होने में आई है, क्योंकि ऊपर हर लेवल पे सेलिंग जा रही थी। तो अगर इस हाई के ऊपर ये सस्टेन करता है फोर्टी थ्री फोर फिफ्टीन के ऊपर, तो इसके ऊपर हम बाई करेंगे। जैसे ही निकलता है हम बाय करने की कोशिश करेंगे। टारगेट हमारे पास जो होगा वो होगा आपका फोर्टी थ्री फाइव एट्टी फोर और या फिर आप फोर्टी थ्री सेवन फिफ्टी का लेके चल सकते हो। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। सेलिंग मैंने आपको बता दिया फोर्टी थ्री वन फिफ्टी के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तभी हम सेलिंग करेंगे, क्योंकि ये आज का स्विंग है, ये आज का स्विंग लो है, इसके नीचे ये दोबारा गया नहीं है, तो इसके नीचे जाएगा तो चांसेस वेरी हाई कि ये दोबारा से हो सकता है आपका फोर्टी थ्री थाउजेंड या फिर फोर्टी टू एट हंड्रेड तक जा सकता है। जब भी आपको ये लेवल टूटता हुआ दिखाई दे तब आप सेल कर सकते हो। बाकी इंट्राडे का पॉइंट ऑफ व्यू, सेलिंग का, पोजीशन का, डे हाई डे लो का कैसा टारगेट बन सकता है वो मैं आपको मार्केट एट इलेवन में आपको बता दूंगा, ठीक है। वहीं अगर हम ग्लोबल मार्केट देखें, करंटली इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो डाउ फ्यूचर 63 पॉइंट ऊपर है और नैस्डैक करीब फ्लैट है। नैस्डैक में एक ब्रेकआउट की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बन रही हैं, आप एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, क्योंकि ये हायर लेवल पे ही आपका कंसोलिडेशन कर रहा है। अगर ये ब्रेकआउट आता है तो फिर आपको ये मोमेंटम दिखा सकता है अराउंड फोर्टीन थाउजेंड तक, यानी छः से सात परसेंट तक का मूवमेंट फर्दर आ सकता है और इवन हो सकता है फिफ्टीन थाउजेंड तक भी चला जाए, क्योंकि काफ़ी दिन से ये इसी लेवल पे कंसोलिडेशन कर रहा है। और अगर थोड़ा सा प्राइस देखोगे तो यहाँ से ये फॉल हुआ, फिर इसने ये पुल बैक दिखाया, फिर ये फॉल इसी लेवल पे कंसोलिडेशन और फिर ये ब्रेकआउट, ये ब्रेकआउट है और ये ब्रेकआउट हो सकता है। तो कहीं ना कहीं आपके पास ये कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट हुआ है मंथली चार्ट पे, फिर हायर साइड पे आप कंसोलिडेशन कर रहे हो, फिर ये इसी तरीके से ये एक और ब्रेकआउट कर सकता है और ये ब्रेकआउट करेगा तो चांसेस वेरी हाई कि इसमें मोमेंटम अच्छा हो सकता है। ठीक है, समझ में आ गया आपको ये चीज़। और अगर आपने टेलीग्राम पे नहीं फॉलो किया हुआ कर लो, क्योंकि वहाँ पे दोबारा से मैंने अपडेट देना स्टार्ट कर लिया है, क्योंकि पिछले 20-25 ट्रेडिंग सेशन से मार्केट थोड़ा सा रेंज बाउंड था और मैं भी थोड़ा काम में बिजी था, घर के काम में बेसिकली। तो अब थोड़ा फ्री हुए हैं तो उसमें अपडेट मैं आपका देता रहूँगा। आज के दिन में मैंने कुछ अपडेट उसमें डाले हैं, आपने अगर नहीं फॉलो किया है तो फॉलो कर लो। यहाँ पे आपको wealth sky पे जाके कुछ इन्वेस्टमेंट स्टॉक के आइडियाज़ मैंने शेयर किए हैं, पैटर्न शेयर किए हैं जो कि आपके काम आ सकते हैं इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से। ठीक है, तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।